हेलो नमस्कार साथियों, welcome to royal study. साथियों, आज के इस वीडियो में एसएससी delhi police constable 2023 की स्पेशल एग्जाम के लिए आप सभी की डिमांड पर फाइनली नया वीडियो लेकर आ चुके हैं। इस वीडियो में हम कंप्यूटर के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आपको कवर करवाएंगे, टॉप 100 प्लस जो कि आपके लिए रहेंगे। और guys, last time revision series हमारी ये है जिसमें आप अच्छे से रिवीजन कर सकते हैं और अपनी एग्जाम में अच्छा स्कोर आप कर सकते हैं। अब की बार वर्दी लेकर रहेंगे यार, इस टैगलाइन के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज के शानदार वीडियो सीरीज को। इससे पहले हम पहला वीडियो दे चुके हैं जिसमें 1 से 50 तक के क्वेश्चंस हमने आपको कवर करवा दिए हैं। अगर नहीं देखा है तो आप जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। साथ ही पीडीएफ भी हमने टेलीग्राम पर डाल दी है, डिस्क्रिप्शन में उसकी भी लिंक आपको मिल जाएगी। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सोशल मीडिया वेबसाइट नहीं है? तो आपको क्लिक करना है गूगल प्लस, फेसबुक, आरकुट और जीमेल। चार ऑप्शन आपको मिले हुए हैं, इनमें से आपको क्लिक करना है। जो भी आपको राइट आंसर लगे वो आप क्लिक करते चलिएगा ताकि आपको भी अपना स्कोर पता चलता रहे। इनमें से कौन सोशल मीडिया वेबसाइट नहीं है? हमारा जो सही जवाब रहेगा ये इसमें से जीमेल रहेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी, जीमेल कोई सोशल मीडिया वेबसाइट नहीं है। तो इसलिए यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर डी के साथ में करेक्ट आंसर इस ऑप्शन का हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन आ रहा है ये भी काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑपरेटिंग सिस्टम का अर्थ क्या होता है ये आपसे पूछा गया है। ऑपरेटिंग सिस्टम का जो अर्थ होता है ये क्या होता है? तो गाइज ये जो होता है ये होता है प्रोग्राम का सेट जो कंप्यूटर की वर्किंग को कंट्रोल करता है, ये होता है ऑपरेटिंग सिस्टम का अर्थ, जो कि आपको बी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो बी ऑप्शन सही जवाब यहाँ से रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है हमारा, कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन है? तो कंप्यूटर भाषा जावा के जो आविष्कारक है इनका नाम बताना है, Microsoft, Infosys, Sun Microsoft, IBM। यानी कि आविष्कारक किस किसने किया है इसका आविष्कार? कंप्यूटर भाषा जावा का आविष्कार किसने किया है, आविष्कारक कौन है? सन माइक्रोसॉफ्ट आपका यहाँ से option number C correct answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर सर्वाधिक प्रयुक्त होने वाली कंप्यूटर लैंग्वेज कौन सी है? तो कंप्यूटर पर सर्वाधिक प्रयुक्त होने वाली कंप्यूटर जो लैंग्वेज है इसका नाम है जावा। जावा यानी कि option number first correct answer रहेगा, जावा ही इंटरनेट पर सर्वाधिक प्रयुक्त होने वाली कंप्यूटर लैंग्वेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन निकल कर आ रहा है हमारा, इनमें से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? मॉनिटर, मैग्नेटिक टेप, जॉयस्टिक और मैग्नेटिक डिस्क। तो देखिए इसमें से आपसे पूछा गया है कि कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है, ये आपसे बताया गया है। इनपुट डिवाइस इनमें से कौन सा नहीं है ये आपसे पूछा है। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर जाएगा, यहाँ पर देखिए आपको जो ऑप्शंस मिले ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, मॉनिटर, मैग्नेटिक टेप, जॉयस्टिक और मैग्नेटिक डिस्क। क्लियर है? तो यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इनमें से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है, मॉनिटर, मैग्नेटिक टेप, जॉयस्टिक और मैग्नेटिक डिस्क। अब देखिए गाइस, मैं अब चीज़ आपको बता दूं, इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं ये आप सभी को पता होना चाहिए और 110% I think आप सभी को पता होगा। और ये क्वेश्चंस हम आपको क्वेश्चन ऑफ the day के फॉर्मेट में आपको हम दे रहे हैं, तो आप जल्दी से क्लिक करके बताइएगा इसका सही जवाब क्या होगा। 55 क्वेश्चन नंबर 55 का राइट आंसर आप हमें कमेंट में कमेंट करिएगा जल्दी से।
हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, बिजली जाते समय ही किस मेमोरी में रखा डेटा समाप्त हो जाता है? तो ये आपका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट रैम, यानी कि बिजली जाते समय ही किस मेमोरी में रखा डेटा समाप्त हो जाता है, तो रैम में रखा जो डेटा होता है ये समाप्त हो जाता है। फर्स्ट ऑप्शन यहाँ से सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ईमेल के जन्मदाता इनमें से किस किन को माना जाता है? ईमेल के जो जन्मदाता माना जाता है ये माना जाता है, यहाँ से जो चार ऑप्शन मिले हैं इनमें से आपका सही जवाब रे टॉमलिंसन आपका करेक्ट आंसर रहेगा। यानी कि फर्स्ट ऑप्शन में जो आपका दिखाई दे रहा है रे टॉमलिंसन, इनको ईमेल के जन्मदाता के रूप में माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक इनमें से कौन है? I think सभी को पता होगा ये क्वेश्चन का आंसर आपको। वर्ल्ड, देखिए यहाँ पर आविष्कारक आपसे पूछा है, है ना, तो देखिए डब्ल्यू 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 का आविष्कारक आपसे पूछा है, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक इनमें से कौन है? Von Neumann, J S Kilby, Tim Berners Lee और चार्ल्स बेबेज। क्लियर है? तो गाइज यहाँ से हमारा जो करेक्ट आंसर जाएगा ये जाएगा यहाँ से टिम बर्नर्स ली। क्या जाएगा? Tim Berners Lee. Option number C इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। क्लियर है? अगर अपन बात करें डब्ल्यू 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 की तो इसका नाम होता है वर्ल्ड वाइड वेब, इसका फुल फॉर्म होता है, ये भी आप देख लीजिएगा। किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्राय इनमें से कौन सी होती है? तो किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्राय जो होती है ये होती है, कौन सी भाषा होती है? लोगो, ये होती है लोगो भाषा, इसको ऐसे बोल सकते हैं। तो हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। हमने जो फर्स्ट जो वीडियो दिया था इसका फर्स्ट पार्ट, उसमें आपने बताया था कि ये काफ़ी इजी लेवल के क्वेश्चन है, तो हमने इस वीडियो में आपका जो पैटर्न है ये इंक्रीज करने की कोशिश की है। बाकी और जैसे वीडियो आपके लिए आते जाएंगे सारे में आपको एडवांस लेवल का जैसा आपके एग्जाम में पेपर आता है सेम हम प्रीवियस ईयर और जो एक्सपेक्टेड है अति संभावित उनको आपको कवर करवाएंगे। क्लियर है? तो आने वाले टाइम पे आप सब्सक्राइब करके रखिएगा चैनल को, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलने वाले हैं रिवीजन बेस्ट सीरीज के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से ऑप्टिकल मेमोरी क्या है? ऑप्टिकल मेमोरी आपसे पूछा है इनमें से कौन सी है, तो आपको यहाँ पर चार मेमोरी दे रखी है, bubble memories, floppy disk, CD ROM और कोर मेमोरीज। तो इसमें से ऑप्टिकल जो मेमोरी है ये कौन सी है ये आपसे पूछा है, तो ये होती है C D ROM. C D ROM यानी कि सी ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर रहेगा। सबसे तेज कंप्यूटर होता है, ये आपसे पूछा है सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा होता है, आप सभी को पता होना चाहिए ये सुपर कंप्यूटर होता है। सुपर कंप्यूटर सबसे तेज कंप्यूटर होता है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, गूगल इनमें से एक क्या है? गूगल इनमें से एक क्या है? तो गूगल इनमें से एक सर्च इंजन है। क्या है? सर्च इंजन है, browser, virus, search engine, operating system. तो option number C search engine आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन सी कमांड की सहायता से हम किसी भी दस्तावेज को बचा सकते हैं? तो किस कमांड की सहायता से बचा सकते हैं ये आपको याद रखना है। देखिए यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, सर्च इंजन जो है गूगल है। गूगल के अलावा कौन कौन से, एक बिंग होता है, बिंग, याहू और बाइडू, ये जो है सर्च इंजन है, तो याद रखिएगा इनसे रिलेटेड आपसे हो सकता है अगली शिफ्ट में बन जाए। इनमें से कौन सी कमांड की सहायता से हम किसी भी दस्तावेज को बचा सकते हैं, बचा सकते हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो ये जो कमांड होती है इस कमांड का नाम है कंट्रोल एस। कंट्रोल एस की मदद से हम उस कमांड को सेव कर सकते हैं और जो है बचा सकते हैं। तो यहाँ से हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक तेज गति का प्रिंटर इनमें से कौन सा है? सबसे तेज गति का जो प्रिंटर होता है ये होता है लेजर प्रिंटर, इसको बोलते हैं। बी ऑप्शन में आपको जो दिखाई दे रहा है लेजर प्रिंटर, ये सही जवाब यहाँ से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डीवीडी का उदाहरण इनमें से कौन सा है? तो डीवीडी का उदाहरण जो है इनमें से आपको चार ऑप्शन मिले, output device, hard disk, optical disk और ऑब्जेक्टिव डिस्क। इसमें से ऑप्टिकल जो डिस्क होता है ये डीवीडी का उदाहरण है सर्वोत्तम। तो ऑप्टिकल डिवाइस डिस्क यहाँ से आपको जो दिखाई दे रहा है ऑप्टिकल डिस्क, जो कि आपका सी ऑप्शन में करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डब्ल्यू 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 प्रोटोकॉल का उपयोग इनमें से कौन करता है? डब्ल्यू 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 प्रोटोकॉल का यूज करता है, ये करता है H T T P. H T T P का फुल फॉर्म होता है hyper text transfer protocol. Hyper text transfer protocol ये होता है एच टी टी पी, याद रखिएगा। और एच टी एम एल एक होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। इसके अलग अलग फॉर्मेट होते हैं या फुल फॉर्म होते हैं, तो इनको आप याद रखिएगा, आपकी एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में इंटरनेट की सुविधा कब से प्रारंभ हुई थी? तो भारत में इंटरनेट की सुविधा प्रारंभ हुई थी नाइनटीन उन्नीस सौ पचानवे से, उन्नीस सौ पचानवे यानी 1995 आपका डी ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है ये सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेबसाइट का एड्रेस निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? वेबसाइट का जो एड्रेस होता है इसको हम यूआरएल बोलते हैं, यूआरएल इसको ऐसा बोल सकते हैं यूनिफॉर्म रिसोर्सेज लोकेटर इसको बोला जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है यूआरएल का। तो यहाँ पर सी ऑप्शन आपको जो दिखाई दे रहा है यूआरएल, वेबसाइट का एड्रेस होता है निम्नलिखित में से क्या कहलाता है, तो यूआरएल बोला जाता है और इसको यूआरएल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के अंदर अधिकांश प्रोसेसिंग किसमें होती है? कंप्यूटर के अंदर अधिकांश जो प्रोसेसिंग होती है ये सीपीयू में होती है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में। तो यहाँ से आपका सही जवाब रहेगा ऑप्शन नंबर सी के साथ में चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रो प्रोसेसर कौन से पीढ़ी का कंप्यूटर है? माइक्रो प्रोसेसर जो है ये चतुर्थ पीढ़ी का कंप्यूटर माना जाता है, चतुर्थ पीढ़ी का कंप्यूटर होता है माइक्रो प्रोसेसर। तो डी ऑप्शन के साथ में आपको यहाँ से क्लिक करना है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? आउटपुट डिवाइस इनमें से कौन सा नहीं है? Printer, monitor, plaster, touch screen. तो इसमें से जो टच स्क्रीन आपको दिखाई दे रहा है ये आउटपुट डिवाइस नहीं है, ये इनपुट डिवाइस है, टच स्क्रीन। डी ऑप्शन सही जवाब चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में प्रिंटेड डायग्राम पाने के लिए यूज किए जाने वाला इनपुट डिवाइस कौन सा है? तो प्रिंटेड डायग्राम पाने के लिए यूज किए जाने वाला जो इनपुट डिवाइस है इसका नाम स्कैनर है। स्कैनर यानी कि डी ऑप्शन यहाँ से भी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मॉनिटर के मॉनिटर के डिस्प्ले का आकार को इनमें से कैसे मापा जा सकता है या मापा जाता है? तो मॉनिटर के डिस्प्ले के आकार को जो मापा जाता है ये हॉरिजॉन्टली, डायगोनली और जिगजैग वर्टिकली। तो यहाँ से हमारा correct answer option number B diagonally. Diagonally इसको मापा जाता है मॉनिटर के डिस्प्ले के आकार को। तो यहाँ से हमारा बी ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस है? इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस है? तो इनपुट डिवाइस जो इनमें से है, इनमें से इनपुट डिवाइस कौन सा है? तो कीबोर्ड, प्रिंटर, सर्वर, मॉनिटर। तो इनपुट डिवाइस जिनमें से हो जाएगा ये हो जाएगा keyboard. C option correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से स्टार्ट मेन्यू को खोलने का शॉर्टकट क्या है? स्टार्ट मेन्यू को खोलने का इनमें से शॉर्टकट जो है ये कौन सा है? क्लियर है? इनमें से स्टार्ट मेन्यू को खोलने का शॉर्टकट कौन सा है? तो सही जवाब जो रहेगा ये रहेगा विंडोज़ लोगो। विंडोज़ लोगो ये स्टार्ट मेन्यू को खोलने का शॉर्टकट किया, I think आप सभी को पता होगा। विंडोज़ लोगो पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो स्टार्ट मेन्यू ओपन हो जाता है। तो यही इसका शॉर्टकट की होता है। फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, विंडोज़ में निम्नलिखित में से कौन सी माउस तकनीक का प्रयोग नहीं होता है? तो विंडोज़ में जिस माउस तकनीक का प्रयोग नहीं होता है इसको लिफ्टिंग बोला जाता है। लिफ्टिंग इसको बोला जाता है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विंडोज़ में खुले हुए प्रोग्राम्स के बीच में अदला बदली के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? विंडोज़ में खुले हुए प्रोग्राम के बीच अदला बदली के लिए कंट्रोल और टेब का यूज़ किया जाता है। कंट्रोल टेब से हम जो है विंडोज़ में खुले हुए प्रोग्राम जो होते हैं उनके अदला बदली कर सकते हैं। तो आपका करेक्ट आंसर जाएगा कंट्रोल प्लस टेब, यानी कि option number B control plus tab, B option correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन है, एलसीडी का पूरा नाम इनमें से क्या होता है या क्या है? तो आप सभी को याद रखना है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले इसका फुल फॉर्म होता है। क्या होता है? Liquid crystal display. तो यहाँ पर हमें फर्स्ट ऑप्शन में दिखाई दे रहा है liquid crystal display, first option correct answer रहेगा। दुनिया में सबसे अधिक कंप्यूटर वाला देश इनमें से कौन सा है? तो दुनिया में सबसे अधिक कंप्यूटर जो वाला देश है यह है संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी कि यूएसए आपका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी के साथ में। अगला क्वेश्चन है, भारत में इंटरनेट उपभोक्ताओं की सर्वाधिक संख्या इनमें से कौन से राज्य के अंदर पाई जाती है? तो सही जवाब इस क्वेश्चन का हो जाएगा महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र यानी कि फर्स्ट ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर हो जाएगा। मैकेनिकल, देखिए मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण किसने किया था? मैकेनिकल कैलकुलेटर का जो निर्माण किया था ये किया था ब्लेज पास्कल ने। ब्लेज पास्कल आपका बी ऑप्शन में जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको ये क्लिक आपका हो जाएगा, यही आपको क्लिक करना है। आईबीएम इनमें से क्या है? आईबीएम क्या है? तो आईबीएम एक सॉफ्टवेयर है, एक प्रोग्राम है, एक कंपनी है, एक हार्डवेयर है। तो आईबीएम जो है ये एक कंपनी है, एक कंपनी है। तो सी ऑप्शन करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने में कौन मदद करता है? कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने में जो मदद करता है इसका नाम होता है नेट फीड, ब्राउजर, केबल, ये सभी। तो आपका जो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का जाएगा ये जाएगा ब्राउजर। कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने में मदद करता है browser, B option correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के मुख्य सिस्टम बोर्ड को इनमें से क्या कहा जाता है? कंप्यूटर के मुख्य सिस्टम बोर्ड को इनमें से क्या कहा जाता है? तो इसको जो बोला जाता है ये बोला जाता है motherboard. Motherboard first option के साथ में करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है एच टी एम एल का पूरा नाम इनमें से क्या है? अभी हमने आपको बताया तभी था H T M L hyper text markup language, इसका फुल फॉर्म होता है, क्या होता है? Hyper text markup, hyper text markup language. Clear है? तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है क्योंकि यहाँ पर आपको इस तरह से कंफ्यूज हो जाएंगे। Hyper text markup language, hyper tag है ये, टेक्स्ट की जगह टेक नहीं करना है आपको, यही हमारा सही जवाब रहेगा, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है कीबोर्ड में फंक्शंस की में इनमें से कितने होते हैं, है ना, यानी कि कीबोर्ड में फंक्शंस की में इनमें से कितने होते हैं ये आपको बताना है। ट्वेल्व होते हैं, ट्वेल्व यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। कंप्यूटर की भौतिक बनावट इनमें से क्या कहलाती है? कंप्यूटर की भौतिक जो बनावट होती है इसको हार्डवेयर बोला जाता है, हार्डवेयर बी ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा डी ओ एस का पूरा नाम इनमें से क्या है? डी ओ एस का पूरा जो नाम है ये क्या होता है? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम ये होता है, disk operating system. First option इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है टेक्स्ट में हमारी पोजीशन कौन दिखाता है? तो टेक्स्ट में हमारी जो पोजीशन दिखाता है ये कर्सर दिखा रहा है, कर्सर दिखाता है, cursor. C option correct answer यहाँ से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है गेम खेलना इनमें से किसकी मदद से सबसे आसान हो जाता है? गेम खेलना जो आसान हो जाता है ये कीबोर्ड, माउस, जॉयस्टिक, ये सभी, तो जॉयस्टिक होता है, इसकी मदद से गेम खेलना सबसे आसान हो जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है एम एस वर्ड किसका उदाहरण है? एम एस वर्ड किसका उदाहरण है? तो application software, operating system, compiler, running program. M S Word एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, तो यहाँ से हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है कंप्यूटर में काम करने के लिए किसी सॉफ्टवेयर का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? सही जवाब इस क्वेश्चन का हो जाएगा application. Application first option. Computer में काम करने के लिए किसी सॉफ्टवेयर यानी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का प्रयोग, यानी कि किसी सॉफ्टवेयर का प्रयोग एप्लीकेशन द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक का नाम क्या है? माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक का नाम इनमें से आप याद रखिएगा पॉल एलन और बिल गेट्स, यानी कि आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। ए और बी दोनों, यहाँ से हमारा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा, दोनों ही इसके संस्थापक हैं। एमएस ऑफिस को कौन सी कंपनी ने तैयार किया है? एमएस ऑफिस को जो तैयार किया है कौन सी कंपनी ने किया है? तो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा इसको तैयार किया गया है। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। इनमें से कौन निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करता है? इनमें से कौन निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करता है? तो रेड फीमेल, देखिए रेडिफ मेल, रेडिफ मेल, याहू, हॉटमेल, ये सभी। तो यहाँ से हमारा सही जवाब रहेगा ये सभी, ऑप्शन नंबर डी, ये सभी निःशुल्क ईमेल सेवा प्रदान करते हैं। अगला क्वेश्चन है पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर इनमें से कौन से काम के लिए तैयार किया गया था? पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर इनमें से जो तैयार किया गया था ये तैयार किया गया था खेल, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा, खेल के लिए इसको तैयार किया गया था। अगला क्वेश्चन है हमारा गाइस, नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपका निकल कर आ रहे हैं, वेब पेज को रिलोड करने हेतु इनमें से कौन सा बटन दबाया जाता है? वेब पेज को रिलोड करने के लिए इनमें से जो पेज दबाया जाता है ये रिफ्रेश का पेज दबाया जाता है, रिफ्रेश इसमें किया जाता है बटन, तो इसी ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है ओरेकल है, ओरेकल क्या है? तो ओरेकल एक डेटाबेस सॉफ्टवेयर है। क्या है? डेटाबेस सॉफ्टवेयर है ये, तो बी ऑप्शन यहाँ से सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, सूचना राजपथ जिसे किसे कहा जाता है? सूचना राजपथ जो कहा जाता है ये इंटरनेट को कहा जाता है, किसको? इंटरनेट को ये बोला जाता है सूचना राजपथ इसको, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेली सॉफ्टवेयर का उपयोग इनमें से किन के लिए किया जाता है? नेटवर्किंग, संचार, अकाउंटिंग, डीटीपी। तो टेली का जो यूज किया जाता है ये अकाउंटिंग के लिए किया जाता है, अकाउंटिंग सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ से हो जाएगा। क्लियर है? तो गाइज यहाँ पर हमने टॉप हंड्रेड जो क्वेश्चन है ये आपको कवर करवा दिए हैं। अब आगे आने वाले जो वीडियोस आपको मिलेंगे इस चैनल पर डेली बेसिस पर, उसमें हम आपको एक एक वीडियो में हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस या फिर आपकी डिमांड के अनुसार दो सौ दो सौ क्वेश्चंस कवर करवाएंगे। अब ये जो क्वेश्चंस होंगे ये आपके बिल्कुल पीवाईपी से रिलेटेड होंगे और आने वाले अति संभावित लेवल के इसी तरह के क्वेश्चंस होंगे जो आपके एग्जाम में 110% बनने की पूरी पॉसिबिलिटी होंगी। उसी तरह के क्वेश्चंस हम आपको कवर करवाएंगे। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से पीडीएफ आपको मिल जाएगी। क्वेश्चन ऑफ द डे हम आपके लिए लेकर आए हैं। क्वेश्चन ऑफ द डे है आपका कंप्यूटर का हिंदी में का हिंदी में क्या नाम है? कंप्यूटर का हिंदी नाम क्या है? ये आपका गणना करने वाला, हिसाब लगाने वाला, संगणक, परिगणक। तो इसका जो सही जवाब है ये आप हमें कमेंट में कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन ऑफ द डे आपका आगे लिखकर आपका आंसर इसका लिखना है कि क्या आपका सही जवाब इसका रहेगा। क्लियर है? बाकी आप अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और पहली बार विजिट किया है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपकी एग्जाम में अब ज़्यादा टाइम बचा हुआ नहीं है तो आप अच्छे से इन सभी का रिवीजन करते चलिएगा। बाकी आप कमेंट में और भी बता सकते हैं जो जो आपको वीडियोस चाहिए, हम आपके लिए डेडिकेटेड वीडियो लाने के लिए तैयार हैं। आप बस कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं। क्लियर है गाइस? तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले, आपके लिए और अच्छी से अच्छी वीडियोस हम लाने की कोशिश करते रहें। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट जो वीडियो रहेगा उसमें, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।